सनातन धर में जेठ माहा का विशेश महत तो बताये गया है और इस महीने पढ़ने वाले सभी ब्रत और तयोहार भी अपने आप में बहुत महत पूर्ण हो जाते हैं क्योंकि इस महीने पाउन पुत्र हनमान की विदेविधान पूर्बक पूजा आरातना करने का विधान है इतना ही नहीं इस महीने पढ़ने वाली पूड़िमाति थी भी बेहत फलदाई मानी जाती है धार्मिक मानिता के मताबिक पूड़िमाति थी के दिन भागवान सिरी हरी विश्नु की पूजा आरातना करने का विधान है ऐसा कहा जाता है जो लोग इस दिन भगवान विश्नु और धन की देवी मालच्मी की पूजा आरातना करते हैं उन्हें मंचाहवर की प्राप्ती होती है हिंदु पंचांग के मुताविक इस साल जेट माह की पूजी माह 22 जून को मनाया जाएगा इस दिन को लेकर कई सारे नियम भी बताए गए हैं तो चली आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं कि इस दिन क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आयुद्या के जोतिस पंडित कलकी राम के मुताविक पूली माति थी के दिन तामसी भोजन करने से बचना चाहिए इस दिन बाल नाखोन नहीं काटना चाहिए पूली माति थी के दिन भागवान सिरी हरी विश्नु और माता लच्छिमी की पूजा राप्ता करनी चाहिए